देखें अगर हम बात करते हैं म्यूचुअल कंसेंट divorce की, तो that is defined under section thirteen subsection thirteen B. इसमें कोर्ट की तरफ से इसमें दो पिटीशंस मूव की जाती हैं, जिसमें फर्स्ट पिटीशन और सेकंड पिटीशन के बीच का जो डिफरेंस होना चाहिए वो मिनिमम सिक्स मंथ्स का होना चाहिए और मैक्सिमम एटीन मंथ्स का होना चाहिए। और जब भी हस्बैंड या वाइफ दोनों म्यूचुअली अपनी शादी को एंड करना चाहते हैं, डिसॉल्व करना चाहते हैं, तो सबसे पहले इसके अंदर एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग बनता है हस्बैंड वाइफ के बीच में, जिसमें वो डिफाइन करते हैं कि अगर वाइफ जो है वो वन टाइम मेंटेनेंस लेना चाहती है हस्बैंड से, तो उसके अंदर मेंशन किया जाता है कि वो लमसम इतना पैसा हस्बैंड से ले लेगी और उसके बाद वो पास्ट प्रेजेंट एंड फ्यूचर जो क्लेम है मेंटेनेंस का वो, वो वहीं पे छोड़ देंगी। अगर दोनों के बीच में अगर कोई अगर आउट अगर उस मैरिज के बीच में से अगर कोई बेबी हुआ है तो वो बेबी किसकी कस्टडी में रहेगा, बेबी की मेंटेनेंस के लिए हस्बैंड या वाइफ दोनों मिलकर के क्या किए करेंगे, तो वो म्यूचुअली ऑलरेडी एमओयू के अंदर डिफाइन होता है कि अगर हमारा divorce हो जाता है, दोनों मोशंस कंप्लीट हो जाते हैं, तो उसके बाद चीजें कैसे रहेंगी। अगर वाइफ ने ऑलरेडी डिसाइड कर दिया है कि जी मैं पर मंथ जब तक मैं दोबारा से रीमैरी नहीं करती हूँ, या अगर वो शादी ही नहीं करना चाहती हैं, या अगर वो बोलती हैं कि मैं जब तक शादी नहीं करती हूँ तब तक मैं अपने हस्बैंड से let suppose X amount per month maintenance के रूप में लूँगी, तो आफ्टर divorce डिक्री वो उनको देना पड़ेगा। बट अगर वो बोलती हैं कि मैं लमसम एक्स अमाउंट अपने हस्बैंड से प्रेजेंट में लेना चाहती हूँ और उसके बाद मैं कभी मेंटेनेंस के लिए उनसे क्लेम नहीं करूँगी, तो उस तरीके से वो सारी चीजें चलेंगी। तो एक एमओयू डिफाइन किया जाता है, जो कि एमओयू जब भी हम म्यूचुअल कंसेंट का फर्स्ट मोशन कोर्ट के अंदर फाइल करते हैं तो एमओयू की कॉपी उसके साथ लगाते हैं, जिसके लिए दोनों बाइंडिंग होते हैं और दोनों अपनी स्टेटमेंट देते हैं कि हम इस एमओयू के तहत बाइंड रहेंगे।